ये आप चेक कर सकते हैं, ये मिट्टी मतलब कितनी मशक्क़त लगी हमें, जूते हमारे देख ले। इसी की वजह से Tosa Maidan जो है बदनाम है। हालात बहुत ख़राब, सांस फूल चुकी है। बिस्मिल्लाह। खाग के मार्केट को अलविदा करते हुए नेक्स्ट एपिसोड जो शुरू हो रहा है एडवेंचर। असल में तो बड़गांव वैसे बहुत बड़ा वास्ट एरिया है explore करने के लिए। It needs time जिसको मैनेज करना पड़ेगा इंशाल्लाह। है तो सारी वैली अपने लिस्ट में। ये आप देख सकते हो स्ट्रक्चर पुराना, बहुत ज़बरदस्त। हल्की फुल्की ठंडी हवाएं आनी शुरू हो गई है, क्योंकि जो ही हम ऊपर चले जाते हैं हाई ऑल्टीट्यूड्स की तरफ तो मौसम वहाँ सर्द होता है, और जिसकी वजह से हम लोग ठंड फील कर रहे हैं। kashmir के हर गांव में आपको बिल्कुल अलग से डिफरेंट फील मिलेगी। और बड़गाम जहाँ तक मैंने सुना है बहुत ही खूबसूरत है। एक बात है कि Tosa Maidan के मौसम पे कोई भरोसा नहीं। इसी पूरा द्रंग हम लोग पहुँच गए हैं। वाह वाह, क्या है ये, है kashmir की ना फील। ये अखरोट के दरख्त, ये पुराने मकान, स्ट्रक्चर्स, वाह। इसका गेटवे बन रहा है शायद, गेटवे ऑफ Tosa Maidan. अब सीन्स है ना आपको बहुत खूबसूरत देखने को मिलेंगे। वाह जी, ब्यूटीफुल देख सकते हैं आप नज़ारे, खूबसूरत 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 सीन्स सामने आते जा रहे हैं। वाह, सिथारन, यही है सिथारन गांव। और इसके व्यू ना आप चेक करना, मैं ऊपर जब हम चले जाएंगे तो कितने खूबसूरत सीन्स इसके आते हैं। आप चेक करें ज़रा, माशाल्लाह क्या खूबसूरत है। मतलब क्या सुकून वाली जगह, क्या सुकून वाले लोग हुआ करते थे। लो जी सीन्स देख लो, चेक कर लो सीन्स, क्या खूबसूरत सीन्स है, बिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट दिखता है। ये जी ज़रा चेक करें व्यू को चेक करें, सिथारन की ब्यूटी, माशाल्लाह।
मैं पूरा नीचे से लेके यहाँ तक सैडलिंग ही कर रहा हूँ और रोड्स को एंजॉय कर रहा हूँ। माशाअल्लाह खूबसूरत। यहाँ पे रुकते हैं। वाह, रायथन बड़गांव वो होगा I think.
पीछे जो आप देख रहे हैं ये बस्ती, इसका नाम है सितारन। इसका कुछ हिस्ट्री के साथ रिलेटेड है नाम इसका, तो मुझे नहीं पता एग्जैक्टली, अगर किसी को पता है तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। फ़िलहाल हम लोग यहाँ रुके हैं, अपने मोटरसाइकिल्स यहाँ रोके, थोड़े से शॉर्ट्स सोचा कि एंजॉय करें और उसके बाद जो है हम अपना सफ़र Tosa Maidan की तरफ कंटिन्यू करेंगे। फ़िलहाल आप देख सकते हो कि बादल ऊपर बहुत छाए हुए हैं और होप करता हूँ कि ऊपर जो है आज का मौसम सही ही मिले। ये वाला आप देख सकते हो, ये है ददपत्री वाला एरिया और वो है यूसमर्ग वाला रीजन।
हाँ, ये देखो पॉलीथीन, देखा कितनी गंद गंद मचा के रखी है इधर। हाँ, कितने अच्छे नेचर को ख़राब कर दिया है, मूड ख़राब हो जाता है फिर ऐसी चीज़ें देख के। हाँ, ये स्टीफी है। चलो जी क्लियर है, आ जाओ, दबा के आ जाओ, दबा के। हाँ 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 हाँ, ये आप व्यूज़ चेक कर सकते हैं। ये है द्रंग और कितना ब्यूटीफुल मेडो है। लेकिन जब हम Tosa Maidan पहुंचेंगे ना तो बंदा सारे मेडोज़ को भूल जाता है, जो भी उसने आज तक देखे हों, वो बहुत खूबसूरत चीज़ है। हाँ क्या फील है, वाह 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 वाह। हाँ हाँ, क्या मज़े है जी, क्या मज़े है, मज़े है मज़े। हाँ हाँ, मैं चाहता था कि ये जो है ये रोड ऐसा ही हो, तब जाके मज़ा आता एंजॉय करने में। लेकिन शुक्र है, मतलब इसके साथ उतनी छेड़छाड़ तो नहीं की गई है। इस साल तो चांस है कि ये रोड जो है सारा मैकडमाइज होगा। अगर राइड में ऑफ रोड ना आया तो उसे राइड नहीं कहा जा सकता है। वाह जी वाह। वाइड एंगल कैमरा उतना नहीं दिखा सकता है स्टीव कितना है, लेकिन है बहुत ज़बरदस्त। सेकंड गियर में 3000 RPM है और झटके ले रहा motorcycle. हाँ हाँ, मज़े मज़े। हर ऐसा रोड एक अच्छी खूबसूरत जगह की तरफ जाता है। यज़दी भी सोच रहा होगा मैंने तो एक्सपेक्ट नहीं किया था कि पहले 500 किलोमीटर में मुझे ऐसा ना घिसाया जाएगा।
ओ हो हो, चलना चल चल पीरे वीरे चल वीरे। सेकंड गियर तो मानता ही नहीं है। <laughs> अरे ओ हो हो, डिस्को कर रहा है डिस्को। कासिम भाई जरा बच के। हाँ ओह, ये तो घूम रहा है पूरा। ओ, मैं नहीं रुक सकता, नहीं रुक सकता। रुकना रुकना नहीं, रुकना नहीं, रुकना नहीं, कंटिन्यूअसली निकलो। अभी आगे आगे ड्राई है, आ जाओ आ जाओ। बिस्मिल्लाह। ओ स्किड मार रहा है, रुक नहीं रहा है। मैनुअली थोड़ा इसको करते हैं पुश। ये ड्राई है आगे। रुको रुको रुको, नीचे उतर के। चलो जी बिस्मिल्लाह।
हालात बहुत ख़राब, सांस फूल चुकी है। अभी थोड़ा रेस्ट करते हैं, फिर आगे चलते हैं।
कासिम भाई गोड, फहीम भाई पत।
सांस फूल रही है मतलब। हाँ।
मजदूर मजदूर।
फ़हीम भाई इस वक्त इस हालत में नहीं है कि व्लॉग कंटिन्यू कर पाएँ, इसलिए हम इनसे ले लेते हैं कैमरा।
तेरा
भाई Was it cool?
ये रेड बुल है, रेड बुल। खाली बोतल्स जो है, जो आपने अभी जूस पिया है, इनको हम साथ लेके जा रहे हैं, ये बैग में भरे जा रहे हैं। तो हमारी कोशिश यही रहती है कि हमसे एटलीस्ट नेचर गंदा ना हो जाए। बाकी आपकी मर्ज़ी, अगर आप अप्लाई करो अपने life में ऐसी चीज़ें तो अच्छी बात है।
रेस्ट हो गया, थोड़ा सा जूस पी लिए क्योंकि बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेट हो गए हम इस पैच की वजह से। और टाइम हो गया है, हो 3:20 हो चुके हैं। वाह जी, देखो देखो ये भाई स्टीव क्या है।
No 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 man, बर्फ़ 6-7 इंच डाउन है, मतलब टायर अच्छे से फंस जाएंगे। बड़गाम वाला साइड कितना खूबसूरत है। तो ये हेर बराबर हेर पे ठीक, शाबाश, रुकना नहीं, थकना नहीं। हम लोग दमदम पहुंच गए, लगभग ये 10,500 फीट अल्टीट्यूड है। और ये चीज़ों ने हमें थकाया बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा सफोकेशन हो रही है। धक्के मार मार के motorcycle को निकालना पड़ा। ओ my God, माशाअल्लाह, ओ हो हाँ हाँ, क्या खूबसूरत नज़ारे जी। ये है हज़रत शेखुल आलम रहमतुल्लाह अलैह की खानका एक, वो ज़्यादातर ट्रैवल यहीं से करते थे पुंछ वाले साइड में। तो वो जो माउंटेन्स है उसके उस साइड में पड़ता है पुंछ, जो बहुत खूबसूरत भी है। और जैसा कि अभी तक आते आते ना एक दो बार motorcycle को धक्का दे के चढ़ाना पड़ा, लेकिन अभी वो चीज़ें सब भूल गए। अलग सी फीलिंग, अलग से नज़ारे, अलग से मज़े, माशाल्लाह। आप व्यू चेक करें, ये जो रेंज है इसके उस साइड, इस रेंज के उस साइड में पड़ता है पुंछ एरिया। ये सारा ग्रेजिंग पॉइंट है। अभी हमें I guess 2-4 kilometre और जाने हैं और शाम के बज गए हैं, 3:30 बज चुके हैं। 3 किलोमीटर लगभग है अभी Tosa Maidan. और I hope कि बर्फ़ जो हमने पीछे क्रॉस की थी वैसा कहीं और किसी लूप पे नहीं मिलेगा। हाँ, मिलना भी नहीं चाहिए क्योंकि अब तो हरारत रही नहीं हमारे पास बाइक्स को पुश करने की। बट ये आप चेक कर सकते हैं, ये है जी सबसे वर्स्ट हाँ पैच इसको कह सकते हैं आप। यहाँ आके दिल बहुत दुखता है, इतनी डिफॉरेस्टेशन हो गई है, कहने की बात ही नहीं है। रमज़ान में आप लोग एटलीस्ट इस यहाँ ट्राई ना करें <laughs> क्योंकि सारी एनर्जी ख़त्म हो जाएगी।
चलो जी, मुश्किल से निकल गए। सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि यहाँ आप कभी भी किसी भी सीज़न में अकेले ट्राई ना करें, क्योंकि बहुत सारे ख़तरात होते हैं। वो जो लूप है बस वो क्रॉस करके फिर हमें राइट से जाना है, लेकिन स्टीप स्टार्ट होगा लगभग 1 किलोमीटर और उसके बाद हम इंशाल्लाह Tosa Maidan पहुंच जाएंगे। ये आप देख सकते हैं यहाँ से पूरा मतलब पूरा जंगल काटा गया था। अब ये जो नए नए पेड़ आए हैं, कुछ नए आए हैं, और यहाँ भी काटने में कुछ उन्होंने देखा नहीं, पूरा काट लिया है। तो अब मतलब इतनी डिफॉरेस्ट्रेशन मैंने kashmir में कहीं और नहीं देखी है। वो kashmiri में एक कहावत है कि पतिम घर वकर आसान, लास्ट की जो घड़ियाँ होती है वो बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है। 3:50 हो चुके हैं, 4 बजने वाले हैं और लेट हो गया, एक घंटा लगभग लेट हो गया। अच्छा खासा स्लीप आज तो इन्होंने उस हिसाब से ठीक कर दिया है। उस वक्त वो ये बहुत ज़्यादा रिस्की था। यहाँ पे समर्स में ना बकरवाल जो आते हैं पूंछ वाले साइड में, वो यहाँ पे ग्रेजिंग करते हैं और रहते हैं इन्हीं कोठों में। उन लोगों की अच्छी खासी भीड़ यहाँ हुआ करती है सीज़न में। हाय हाय हाय, ए जी चेक करें, चेक करें जी, kashmir का one and only Tosa Maidan, king of all meadows. ओह हो हो, बच के बच के बच के बच के बच के, आराम से बच के। बिस्मिल्लाह। रब आपका लाख लाख शुक्र, बचा के। यहाँ तो रुकना, रुक के फिर निकलना नामुमकिन है, तो बेहतर है कि ऊपर चढ़ के ही मैं उनका स्टेटस चेक करूँगा। हाँ हाँ हाँ, चेक करें ज़रा, यहाँ से आते हैं बकरवाल्स इन साइड से, तो वो यहीं जब एंटर हो जाते हैं तो ये जो है आगे अभी मतलब हम लोग Tosa Maidan में एंटर नहीं हो चुके हैं।
रुकना नहीं। ओह ओह, ये अजीब किस्म की मिट्टी है भाई। ना ना, कहीं से नहीं जा सकते, या तो वहाँ से जाना था। ये आप चेक कर सकते हैं, ये मिट्टी मतलब कितनी मशक्क़त लगी हमें, जूते हमारे देख ले। इसी की वजह से Tosa Maidan जो है बदनाम है, क्योंकि यहाँ अगर बारिश हुई तो अजीब किस्म की मिट्टी है यहाँ, जिसमें आपके पैर फंस सकते हैं, आप पैदल नहीं चल सकते, बाइक की तो बात ही नहीं है। जूते बहुत भारी हो गए मिट्टी की वजह से, चल नहीं सकते। थोड़ा सा ट्रैक करते हैं। चलो आज मुकद्दर में पूरा मेडो के अंदर ना एंटर होने का नहीं लिखा था, नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह। चेक करें, ये देखें माशाल्लाह खूबसूरत नज़ारे हैं।
ये आप चेक करें कि कितनी खूबसूरती से ना अल्लाह ताला ने इसको बनाया है। और जब हम लास्ट टाइम कासिम भाई और मैं आए थे, हम लोग उस साइड रुके थे और वहाँ तक राइड करके फिर हम वापस आए थे। क्या कर रहे हो दानिश भाई?
बस खरबूज निकल रहा हूँ।
अच्छा, खरबूज निकलाते हैं?
<laughs>
<laughs> ठीक है। ओहो हो, माशाल्लाह, मतलब अलग सा फील, अलग सा फील।
बहुत मज़ा आया यहाँ पे आके। रोड थोड़ा ख़राब था, थोड़ा क्या बहुत ज़्यादा ख़राब था, बर्फ़ भी बहुत जगहों पे क्रॉस करना पड़ा। बहुत ही मज़ा आया, याद रहेगी ये राइड। Thank you.
जनाब क्या शेम चक्कर your तो अलग एक्सपीरियंस, एडवेंचर बाइकिंग यथ वनान।
ट्रैक्शन कंट्रोलस मुतल्लिक क्या ये कत वातनाव KTM वालन तान।
बह फेरान, बह वनान बह करा रिवाइंड सह टाइम यम दो मे पता अत बाइक यमो ट्रैक्शन कंट्रोल थोमुत।
ना ना, जिस दिन हम आए थे 390 पे आप आए थे, उस दिन तो इतना ये नहीं हुआ था।
ट्रैक्शन कंट्रोल आपको अप हिल में बहुत तंग लाएगा, और वो एक्चुअली आपका ये व्हील यम सात नचान सह रुकावान, सह करान प्रॉब्लम वारियाह बाइक, सह पावर ब्रेक करान बस। First time Yezdi, first time,
first time Yezdi,
first time Yezdi scrambler, और फर्स्ट लॉन्ग राइड है मेरी इस बाइक पे।
और पहले ही दिन इतना एडवेंचर ऑफ रोड है,
बहुत ही ज़्यादा एडवेंचर और ऑफ रोड हो गया आज। काफ़ी जगह पे बर्फ़ भी थी, मिट्टी भी थी, लेकिन मुझे लगता है कि यज़दी ने काफ़ी आराम से इसको पार किया।
मेरे ख्याल में यज़दी स्क्रैम्बलर के लिए ये एक वीडियो देखना काफ़ी है, है ना।
मुझे भी लगता है
इसमें सब कुछ हुआ है, हमने हाईवे भी चढ़ाया लगभग 100-110 तक, और टफ ऑफ रोड भी की, स्नो क्रॉसिंग, ये सब चीज़ें। तो फाइनली मतलब अच्छा motorcycle है।
बढ़िया motorcycle है।
4:30 हो चुके हैं और हम लोग अभी निकल रहे हैं वापस, क्योंकि मुझे और दानिश भाई को श्रीनगर से फिर लगभग 70 किलोमीटर और कवर करने हैं। तो इन लोग को, कासिम भाई और जुनैद को बस श्रीनगर तक जाना है, और इसलिए हमारी कोशिश यही रहेगी कि हम लोग जल्दी से जल्द यहाँ से निकल जाएं, क्योंकि आगे बहुत सारा आपको पता ही है, आपने देखा होगा वीडियो में, रोड बहुत ज़्यादा ख़राब है। करते हैं ये सीरीज़ यहीं पे ख़त्म। I hope कि आपको ये सीरीज़ पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो एक लाइक दबा देना, अगर आप चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नए किसी अच्छे से वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, और मेरी तरफ से सबको रमज़ान मुबारक एडवांस में।